Hello friends, welcome to ambition academy 24 into seven. इस लेक्चर में आज हम लोग मीनिंग ऑफ मैथमेटिकल टर्म्स के बारे में आज जानकारी प्राप्त करेंगे। यदि इस चैनल पर ambition academy चैनल पर आप नए होंगे तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो आप लोगों को जानकारी नोटिफिकेशन जल्दी मिल सके। चलिए हम लोग टॉपिक्स पर आते हैं। टॉपिक्स मेरा क्या है, ये लेक्चर नंबर सिक्स है। Lecture number one, lecture number two, three, four, five, ये क्या है, सिक्स है। पहले लेक्चर नंबर वन को पढ़ना है, देखना है वीडियो। उस लेक्चर नंबर वन में क्या है, किससे रिलेटेड है, मैथमेटिकल सिंबल से रिलेटेड है। चलिए लेक्चर नंबर सिक्स पढ़ते हैं, मीनिंग ऑफ सम सिंबल्स, या इसको टर्म्स बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, terms. Meaning of some symbols या बोलिए टर्म्स। मीनिंग ऑफ implies, इसको क्या बोलते हैं, इक्वल पे लास्ट में एक एरो दे देते हैं, इसको क्या बोलते हैं, implies बोलते हैं। क्या बोलते हैं, implies. क्या बोलते हैं, implies. A implies B is read as, इसको क्या पढ़ते हैं, A implies B and A implies B का मीनिंग क्या होता है, मीन्स होता है if A is true then B is also true. यदि ए सही होगा तो बी भी क्या होगा, सही होगा। वहां पर हम मैथमेटिकली ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, ऐसे लिखेंगे मैथमेटिकली। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है मेरा meaning of, meaning of not implies. क्या बोलते हैं इसको, meaning of not implies. Meaning of not implies. Implies को क्या करते हैं, काट देते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं, not implies. क्या बोलते हैं, not implies. A not implies B is read as, इसको क्या पढ़ते हैं mathematically, A not implies B and A not implies B. इसका मीनिंग क्या होता है, मैथमेटिकली क्या होता है, if A is true then B is may और मे नॉट, नीचे होगा B not true. A not implies B, यहां बी होगा, बी छूट गया है, इसको लिख लेना, टाइपिंग करने वाला मिस्टेक कर दिया है गौरव जी, मेरा typing master.
यहाँ पे बी लिख लेना। क्या लिखेंगे? A not implies B. Okay, mention कर लेना, नोटबुक में अपना लिख लेना। A not implies B meaning होता है ए ट्रू है, यदि ए ट्रू होगा तो बी ट्रू भी हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, मे और may not be true. Mathematically ये ऐसे लिखेंगे। जब हम लोग कोई टॉपिक्स में जाएंगे तो ये सारा चीज़ का क्या होगा, उसमें यूज होगा। इसलिए हम अभी हाफ घंटा से भी कम का लेक्चर अभी बना रहे हैं, तो अभी छोटे-छोटे यानी वीडियो अभी करेंगे तो बाद में हम आगे चल के एक घंटा डेढ़ घंटा का वीडियो बनाएंगे। अभी ये चीज़ सारा चीज़ आपको कर लेना है, सारा चीज़ अभी कवर कर लेना है कि बाद में आपको कोई भी जब टॉपिक में घुसेंगे तो ये सब चीज़ आपका छोटा-छोटा ची-, चीज़ है, उसमें दिक्कत नहीं होना चाहिए। इसलिए अभी इसको क्लियर कट समझ लेंगे कि बाद में जब हम टॉपिक्स में घुसेंगे तो कोई प्रकार की दिक्कत नहीं होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट मेरा क्या है, एग्जाम्पल से इसको क्लियर कट समझते हैं, यानी कहां पर हम implies का यूज करते हैं, कहां पर not implies का यूज करते हैं। देखिए एग्जाम्पल से इसको क्लियर कट समझिए। इसको कहीं पर रख देते हैं नीचे। थ्री एक्स, थ्री एक्स और माइनस सिक्स बराबर जीरो है, तो इसको implies लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, एक्स बराबर यानी थ्री एक्स बराबर सिक्स, तो implies एक्स बराबर क्या लिख सकते हैं, टू। यानी implies को मतलब क्या होता है, यदि ये सही है तो ये भी मेरा लिखना क्या हुआ, सही हुआ, तो वहां पर implies का हम क्या करेंगे, यूज करेंगे। ओके, नेक्स्ट एग्जांपल है second example, x square minus five x plus six बराबर जीरो। यदि ऐसा है तो हम ऐसे लिख सकते हैं, ये सही है तो ये भी सही है, ये सही है तो ये भी सही है, ये सही है तो ये भी सही है, ये सही है तो ये भी सही है। तो वहां पर हम क्या करते हैं, मैथमेटिकली implies का यूज करते हैं। ओके, तो x square minus five x plus six बराबर जीरो, यानी x square minus five x plus six बराबर जीरो, तो इसको लिख सकते हैं x square minus two x minus three x plus six बराबर जीरो। यानी गुणनखंड तोड़ने के लिए आता है ना, कैसे गुणनखंड को तोड़ते हैं, फर्स्ट और लास्ट को क्या करते हैं, प्रोडक्ट करते हैं, और दोनों को क्या करते हैं, सम और सब्ट्रैक्शन के थ्रू मिडिल वाले को क्या करते हैं, पुराते हैं। कितना, तो minus two x minus three x कितना हुआ, माइनस फाइव। अब मल्टीप्लाई भी करेंगे तो कितना हो जाएगा, प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर। अब इसमें कॉमन क्या है, एक्स कॉमन है, तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस टू इसमें माइनस थ्री कॉमन होता है, एक्स माइनस टू क्या कॉमन है, तो एक्स माइनस टू कॉमन है, तो क्या बच गया, एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो। यहाँ से दोनों टर्म को क्या करेंगे, जीरो करेंगे, या तो ये जीरो होगा या ये जीरो होगा, तो होल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो एक्स माइनस टू बराबर जीरो, तो एक्स बराबर टू हो जाएगा, एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, और थ्री। यानी ये हम जो लिखे हैं इक्वेशन, तो ये जो है, तो ऐसा भी हम लिख सकते हैं, ऐसा भी लिख सकते हैं, ऐसा भी लिख सकते हैं। तो वहां पर कैसे, किसका यूज करके हम लिखेंगे, implies का यूज करके लिखेंगे। यहां पर मेरा टाइपिंग मास्टर गौरव जी मिसप्रिंट कर दिया है, इसको आपको क्या करना है, सही कर लेना है अपना नोटबुक में। यहां पर क्या होगा, फाई होगा। क्या होगा, ये मैथमेटिकली लेक्चर नंबर वन में हम मैथमेटिकल सिंबल्स के बारे में हम जानकारी प्राप्त कर चुके हैं। लेक्चर नंबर वन यदि आप नहीं पढ़े होंगे तो लेक्चर नंबर वन जरूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि उसमें मैथमेटिकल टर्म्स जो है वो सारे हर जगह उसका यूज होगा, एप्लीकेशन है उसका, इसलिए इसको लेक्चर नंबर वन को पहले देख लीजिएगा। और पढ़ाई कंटिन्यूअस प्रोसेस होता है, कहीं कभी नहीं पढ़ सकते हैं, कहीं कभी पढ़िएगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, तो टीचर को आप लोग दुख देने लगते हैं कि अच्छा सर तो हमको अच्छा बता ही नहीं, सर हमको अच्छा बता ही नहीं। तो ऐसा नहीं, पढ़ाई एक कंटिन्यूअस प्रोसेस होता है, तो इसको लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे, ये नहीं कहीं कहीं पढ़ेंगे तो समझ में नहीं आएगा। तो ये फा है, ये थीटा है, टू इंटरसेक्टिंग लाइन है, यहाँ पे ये क्या है, थीटा है, और ये क्या है, फा है। जब टू इंटरसेक्टिंग लाइन होता है तो उभयनिष्ठ, हिंदी में जानते होंगे उभयनिष्ठ कोण क्या होता है, इक्वल होता है। That is theta and phi are opposite angles of two intersecting lines, यानी दो इंटरसेक्टिंग जो लाइन कट किया है तो उसके बीच का एंगल, आमने सामने का एंगल क्या होगा, इक्वल होगा। तो यहां मैथमेटिकली किसका यूज करेंगे, implies का, implies that theta बराबर फाई। तो एग्जाम्पल से आपको क्लियर कट समझ में आ गया होगा कि implies का कहाँ यूज करते हैं मैथमेटिकली और not implies का कहाँ करते हैं। नीचे हम देखते हैं not implies. If theta one बराबर 80 degree, if, if, if theta one बराबर 80 डिग्री, ओके, थीटा टू बराबर 140 डिग्री, 140 डिग्री और थीटा थ्री बराबर माइनस फोर्टी डिग्री, तो theta one plus theta two plus theta three बराबर कितना, 180 डिग्री, कितना, 180 degree. But we can not say, but you can not say theta one comma theta two comma theta three are angles of triangle. Triangle आया होगा, ट्रायंगल आए मिसप्रिंट कर दिया, triangle. Since angles of triangle can not be negative, यानी किसी भी ट्रायंगल का एंगल निगेटिव नहीं होता है। तो यहाँ से क्या उस, उसके बाद यानी जो लिखा हुआ उसे क्या निष्कर्ष निकलता है कि जब तीन एंगल का सम 180 डिग्री होगा तो ये नहीं है कि ट्रायंगल का ही एंगल होगा, क्योंकि ट्रायंगल का एंगल कभी निगेटिव नहीं होता है, तो इसलिए ये क्या करेगा, गलत है। चलिए नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं क्या है। बट इफ अल्फा वन बराबर अल्फा, बट अल्फा वन बराबर 60 डिग्री, अल्फा टू बराबर 30 डिग्री और अल्फा थ्री बराबर 90 डिग्री, देन तब alpha one plus alpha two plus alpha three बराबर 180 degree, then we can say, यहां पर से करा देखो, क्योंकि यहां पर अल्फा वन अल्फा टू अल्फा थ्री क्या है, पॉजिटिव है, और किसके बीच का है, जीरो से 180 डिग्री के बीच का एंगल है, तो वो तीनों एंगल का सम कितना आया है, 180 डिग्री आया है। कितना आया है, 180 डिग्री। तो जब 180 डिग्री सम आ जाएगा और जीरो से 180 के बीच में रहता है तो वो किसका एंगल होता है, ट्रायंगल का एंगल होता है। तो इसको हम कह सकते हैं कि अल्फा वन अल्फा टू अल्फा थ्री किसका एंगल है, ट्रायंगल का है। तो ये नीचे में लिखा हुआ है आर एंगल्स ऑफ ट्रायंगल्स, दिखा देते हैं, are angles of triangle since, क्योंकि अल्फा वन अल्फा टू अल्फा थ्री किसके बीच का एंगल है, जीरो से 180 डिग्री के बीच का एंगल है। So that if sum of three angles alpha one alpha two alpha three equal to 180 degree, यानी तीन एंगल का सम 180 डिग्री होगा और एंगल क्या होना चाहिए, पॉजिटिव रहना चाहिए और जीरो से 180 डिग्री के बीच में होगा तो वो किसका एंगल होगा, किसी न किसी ट्रायंगल का एंगल होगा। ओके, दैट इज, उसी को दूसरे लैंग्वेज में दैट इज का कहाँ प्रयोग करते हैं, जब एक ही चीज को हम डिफरेंट डिफरेंट टाइम से इसको हम क्या कर सकते हैं, दिखा सकते हैं, शो कर सकते हैं, तो वहां पर हम दैट इज का यूज प्रयोग करते हैं। हम आपको लेक्चर नंबर वन में बताए हुए हैं, इसलिए आप लेक्चर वन को पहले देखिएगा, उसके बाद lecture two, lecture three, lecture four, lecture five, आज का है लेक्चर सिक्स।
चलिए हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं, क्या है, not implies alpha one, alpha two, alpha three are angles of a triangle. ये नहीं है कि alpha one, alpha two, alpha three angles का क्या होगा, ट्रायंगल का एंगल्स होगा। अब देखिए नेक्स्ट एग्जांपल है Ram eats apple, Ram eats apple, Ram eats apple, तो राम ईट्स फ्रूट्स, क्योंकि राम एप्पल खा रहा है तो राम कोई ना कोई फ्रूट्स खाता होगा, तो वहां पर किसका यूज करेंगे मैथमेटिकली, implies का यूज करेंगे। ये यानी सही है, ये वर्ड, ये लैंग्वेज यदि सही है तो ये भी सही होगा। तो यहां पर किसका यूज करेंगे, implies का यूज करेंगे। राम ईट्स एप्पल, राम आम यानी एप्पल खा रहा है तो राम कोई ना कोई फ्रूट से खा रहा है ना, तो यहां पर क्या करेंगे, implies का यूज करेंगे। जैसे फिर Ram eats fruits, Ram eats fruits, Ram eats mango, तो राम कह रहा है कि फ्रूट्स खा रहा है, कौन फ्रूट्स खा रहा है वो तो मालूम नहीं है कि मैंगो खा रहा है कि एप्पल खा रहा है कि इमली खा रहा है, क्या खा रहा है वो तो आपको नहीं पता चल रहा है, इसलिए यहां पर not implies का, यदि ये सही है तो ये सही हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। ओके, दोनों बात से आपको समझ में आया कि नहीं, कहां पर implies का यूज करेंगे और कहां not implies का यूज करेंगे, आपको पता चल गया होगा। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल हम चलते हैं। देखिए इफ एन बराबर, एन को किससे डिनोट करते हैं, नेचुरल नंबर से। किससे, नेचुरल नंबर से। लेक्चर नंबर वन में हम बता दिए आप लोगों को, लेक्चर नंबर वन जरूर देखिएगा, उसके बाद lecture two three four five six one इसी टाइप से। इफ एन बराबर, एन को हम नेचुरल नंबर से डिनोट करते हैं, और नेचुरल नंबर किसको बोलते हैं, या वन से लेकर के इन्फिनाइट तक के नंबर को क्या बोलते हैं, नेचुरल नंबर, जिसको हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, प्राकृतिक संख्या। क्या हिंदी में इसका डेफिनेशन क्या होता है, गिनती की संख्या को हम क्या बोलते हैं, प्राकृतिक संख्या। अब हिंदी में जानकारी प्राप्त नहीं करना है, इंग्लिश में करना है, इंग्लिश से डरना नहीं है। जब तक कोई चीज़ को सामना नहीं करिएगा तब तक आपको इजी नहीं लगेगा। जितना आपको जो भी चीज़ दुनिया में जो भी चीज़ आप कर रहे हैं डिफिकल्ट लगता है, उससे उतना सामने करिए, सामना करिए, तब आपको इजी लगेगा। डरिएगा तो आपको हार जाइएगा, तो डरना नहीं है। आप जो काम लिए हैं उस पर हंड्रेड परसेंट के साथ काम करिए। जिस दिन आप हंड्रेड परसेंट के साथ काम करिएगा उस दिन आप कोई भी मंजिल होगा, कितना भी ऊंचा क्यों ना मंजिल हो जाएगा, वो आप करेक्ट कर जाइएगा। इसलिए आप जो काम लिया है उसको पूरी हंड्रेड परसेंट के साथ काम करिए।
तो natural number 1 2 3 4 5 so on. और होल नंबर कहाँ से चालू होता है? जीरो से, यानी नेचुरल नंबर में वो जीरो शामिल कर देंगे तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? होल नंबर बोलेंगे, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं? पूर्ण संख्या। क्या बोलते हैं? पूर्ण संख्या। देन तब if x belongs to natural number, x belong करा है नेचुरल नंबर से, तो यहाँ पे implies, implies x belongs to whole number. X यदि नेचुरल नंबर में होगा तो x होल नंबर में भी होगा, तो यहाँ पर implies का क्या करेंगे? यूज करेंगे, क्योंकि x नेचुरल नंबर में है तो x नेचुरल नंबर में है तो x होल नंबर में भी होगा। आ रहा समझ में? क्योंकि x बिलोंग कर रहा है 1 से, एग्जाम्पल के लिए x बिलोंग कर रहा है 1 से, तो x बिलोंग्स करेगा किससे? होल नंबर से। किससे? होल नंबर से। यानी x में जो, यानी x नेचुरल नंबर का जो भी एलिमेंट होगा वो सारा किस में प्रेजेंट रहता है? होल नंबर में प्रेजेंट रहता है। इसलिए यहाँ पर क्या करेंगे? implies का यूज करेंगे mathematically. Since x is natural number, जिसको कैपिटल नंबर, कैपिटल लेटर से डिनोट करते हैं, then it also an whole numbers W, उसी को लैंग्वेज में लिख दिया। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है, देखिए क्या है। नेक्स्ट पॉइंट है, if x belongs to whole number, x belongs to whole number, तो not implies, क्या बोलेंगे? Not implies, यानी implies को काट देते हैं तो इसको क्या बोलते हैं? Not implies. X belongs कर रहा है होल नंबर से, तो ये जरूरी नहीं है कि x नेचुरल नंबर में होगा। किसमें होगा? नेचुरल नंबर में, क्योंकि x बिलोंग कर रहा है होल नंबर में, तो x बिलोंग कर रहा है जीरो से, क्योंकि x किससे बिलोंग कर रहा है? जीरो से, तो जीरो किसका नंबर है? होल नंबर का, मगर नेचुरल नंबर में नहीं ना है, नहीं है, तो यहाँ पर क्या करेंगे? Not implies का यूज करेंगे। ओके, इसी को लैंग्वेज में लिखे हैं, since if x is an whole number, x क्या है? एक होल नंबर है जिसको w से डिनोट करते हैं, then x may और मे नॉट बी क्या? Natural number. Okay, next point देखिए क्या है, meaning of, meaning of implies, both implies way, क्या? Both implies way, meaning of, इसको क्या बोलते हैं? Implies, यानी इक्वल के दोनों साइड एरो लगा देते हैं, इसको क्या पढ़ते हैं? Implies both way. क्या पढ़ते हैं? Implies both way. इसका क्या मीनिंग होता है? Implies क्या पढ़ते हैं? Implies both way. यहां पे लिख दिए हैं, क्या पढ़ते हैं इसको?
यहाँ पे लिख लेना, ऐसे डायरेक्शन शो कर देना। इसको क्या पढ़ते हैं, implies both way. इसी को आप दूसरे लैंग्वेज में लिख सकते हैं ऐसे I double F, implies का ये मैथमेटिकल symbol हुआ, ऐसे लिख देते हैं। Okay, if and only if, इसका मीनिंग क्या होता है, इफ एंड ओनली इफ, यानी तीनों में से कोई का यूज कर सकते हैं। ओके, ये जो है मैथमेटिकली जो लिखते हैं, तीनों में से कोई लिखा रहेगा, तीनों का मीनिंग क्या होगा, सेम होगा। implies both way, यानी दोनों साइड से। ए both implies बी, इसको क्या पढ़ेंगे, इज रीड एज, क्या पढ़ेंगे, A implies B both way, दोनों साइड से। एग्जाम्पल से इसको क्लियर कट आपको समझ में आएगा। A implies both way B, या A if B I double F, या A if and only if B, all three have the same meaning. तीनों का मीनिंग क्या होता है, सेम होता है। ये नहीं कि एक जान लेंगे और दो को छोड़ देंगे, और वही दो में से एग्जाम में आ गया, पूछ दिया तो आपको, आप जानते हुए भी आपसे नहीं बनेगा। इसलिए कोई भी चीज़ को जिस जिस तरीका से हम उसको जानते हैं वो सारे तरीका आपको होना आना चाहिए, नहीं तो आप जानते हुए क्वेश्चन नहीं बनेगा। क्योंकि आदमी का भी एक नाम नहीं होता है, कम से कम दो नाम होता है। एक जनरल नाम होता है जो सब आदमी पुकारता है, एक घर का एक नाम होता है, छोटू, अ, कुछ से कुछ पुकारते रहता है घर में, और एक प्रॉपर नाम होता है। तो उसी टाइप से जितना नाम होता है वो सारे आपको जानकारी रहना चाहिए। यदि आप एक याद करते हैं, दो भूल जाते हैं, तो यदि आप एग्जाम में दूसरा चीज़ को यूज कर दिया है जो आप जानते नहीं है, तो आपसे क्वेश्चन बन, बन, बनेगा, मगर आप जान नहीं रहे हैं। यदि सारे चीज़ को जान लीजिए, सारा जो जिस जिस तरीका से हम बोल सकते हैं वो सारे चीज़ आपको होगा तो आप बना दीजिएगा। तो इसलिए सारे चीज़ को आपको आना चाहिए। ए implies both way, इसको क्या पढ़ते हैं, if and only if B, all three have the same meaning. तीनों का मीनिंग क्या होता है, सेम होता है। क्या मीनिंग होता है, implies both way. यहाँ पे लिख दिए हैं implies both way. क्या पढ़ते हैं, implies both way. A implies both way, meaning इसका क्या होता है, इसका मीनिंग क्या होता है, if mathematically if A is true, यदि ए ट्रू है तो then B is also true, and if B is true तो then A is also true. यदि ए ट्रू है तो बी भी ट्रू होगा, बी ट्रू है तो ए भी ट्रू होगा। ओके, आ रहा समझ में? समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। देखिए इसको एग्जाम्पल से क्लियर कट समझते हैं।
एग्जाम्पल से क्लियर कर। देखिए if five x, five x minus seven बराबर जीरो, तो इसको implies लिख सकते हैं। क्या implies? एक्स बराबर लिख सकते हैं सेवन बाय फाइव। यानी ऐसा है तो ऐसा लिख सकते हैं, ऐसा है तो ऐसा लिख सकते हैं, दोनों टाइप से कन्वर्स है, है कि नहीं है? है। नीचे देखिए एल्सो if x बराबर सेवन बाय फाइव है तो फाइव एक्स माइनस सेवन बराबर लिख सकते हैं। देखिए एक्स बराबर क्या है, सेवन बाय फाइव, तो इसको हम लिख सकते हैं। फाइव को इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, फाइव एक्स बराबर सेवन, सेवन को क्या करेंगे, जब कोई भी टर्म को लेफ्ट से राइट ले जाते हैं, राइट से लेफ्ट ले जाते हैं तो उसका साइन में क्या होता है, चेंजिंग होता है। यदि प्लस है लेफ्ट राइट ले जाएंगे तो माइनस में हो जाएगा, माइनस है लेफ्ट में आएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। यानी कोई भी टर्म को लेफ्ट से राइट ला जाने पर क्या होता है, प्लस माइनस में क्या होता है, चेंजिंग होता है। तो सेवन क्या है, राइट साइड में प्लस में है, तो लेफ्ट लाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस में, तो क्या हो जाएगा, फाइव एक्स माइनस सेवन बराबर जीरो। यानी ऐसा है तो ऐसे हम लिख सकते हैं दोनों साइड से। तो यहां पर किसका यूज करेंगे मैथमेटिकली, both implies way का यूज करेंगे। आया समझ में एग्जाम्पल से? यहां देखिए फाइव एक्स माइनस सेवन बराबर जीरो, तो both implies way एक्स बराबर सेवन बाय फाइव, एक्स बराबर seven by five, five x minus seven बराबर जीरो, तो इफ आई डबल एफ तीनों का मीनिंग क्या होता है, सेम होता है, इसलिए हम बता देते हैं कि बाद में आपको कंफ्यूज नहीं करना है। इफ एक्स बराबर seven by five, five x minus seven बराबर zero, if and only if x बराबर सेवन बाय फाइव, यहाँ पे लिख दिया है all three represent same things, तीनों क्या करता है, एक ही थिंग्स को रिप्रेजेंट करता है, मगर लिखने का तरीका क्या है, अलग अलग है, <clears throat> इसलिए आपको तीनों चीज आना चाहिए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट मेरा क्या है, एग्जाम्पल है उसी से रिलेटेड। ओके, इफ एन बराबर, एन को हम नेचुरल नंबर से रिप्रेजेंट करते हैं। नेचुरल नंबर कहाँ से चालू होता है, स्टार्ट होता है वन से लेकर के एन तक, इन्फिनिटी तक। होल नंबर जीरो से स्टार्ट होता है, यानी नेचुरल नंबर में जीरो इंक्लूड कर देंगे तो किसके बराबर होता है, होल नंबर के बराबर होता है, जिसको हिंदी में हम पूर्ण संख्या बोलते हैं। वो सारा चीज नेचुरल नंबर किसको बोलते हैं, पूर्ण संख्या किसको बोलते हैं, रेशनल नंबर किसको बोलते हैं, इरेशनल नंबर किसको बोलते हैं, वो सारे चीज हम कहाँ पढ़ेंगे, नंबर सिस्टम में पढ़ेंगे। जब मेरा बेसिक मैथ खत्म हो जाएगा तो नंबर सिस्टम आपको हम बताएंगे। चलिए, then x belongs to natural number, x belongs कर रहा है नेचुरल नंबर से, तो एक्स होल नंबर से बिलोंग्स करेगा। एक्स यदि नेचुरल नंबर से बिलोंग कर रहा है तो एक्स होल नंबर से, यानी दोनों साइड से हम नहीं कह सकते हैं, तो दोनों साइड से हम नहीं कह सकते हैं तो वहां पर मैथमेटिक्स किसका यूज करेंगे, वो implies way को क्या करेंगे, काट देंगे। इसको क्या बोलेंगे, नॉट both implies way बोलेंगे। क्या बोलेंगे, नॉट both implies way बोलेंगे।
X belongs to natural number और x belongs to whole numbers, but x यदि नेचुरल नंबर में बिलोंग करेगा तो x होल नंबर में बिलोंग करेगा, करेगा कि नहीं करेगा? यदि x वन, x यानी वन नेचुरल नंबर में है, वन, वन बिलोंग्स कर रहा है नेचुरल नंबर में, वन बिलोंग्स कर रहा है नेचुरल नंबर में, तो वन बिलोंग्स करेगा होल नंबर में भी। जीरो जैसे माइनस जीरो, जीरो बिलोंग्स कर रहा है होल नंबर में, मगर जीरो तो बिलोंग्स नहीं कर रहा है, then does not belongs to natural number, तो ऐसे हम नहीं बोल सकते। इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि x belongs to natural number, x belongs to natural number, तो x belongs to whole number, यानी x जितना भी n में होगा वो सारे का सारे किस में होगा, होल नंबर में होगा। इसलिए यहाँ पर क्या करेंगे, implies का यूज करेंगे। मगर x बिलोंग करेगा होल नंबर में और x बिलोंग करेगा नेचुरल नंबर में, यानी x यदि जीरो बिलोंग करा होल नंबर में तो ये तो नहीं है कि जीरो बिलोंग्स करेगा नेचुरल नंबर में, क्योंकि जीरो कहाँ से बिलोंग करता है, होल नंबर से, तो नेचुरल नंबर में नहीं है, तो ऐसा हम नहीं बोल सकते हैं। यानी सही भी हो सकता है, कुछ एलिमेंट के लिए उसमें होगा और कुछ एलिमेंट के लिए नहीं होगा, तो वहां पर किसका यूज करते हैं, not implies का यूज करते हैं। ओके, समझ में आ गया होगा। जैसे फिर एग्जाम्पल, राम ईट्स एप्पल, राम क्या कर रहा है, एप्पल को खा रहा है, तो राम ईट्स फ्रूट्स, राम कोई ना कोई फ्रूट्स खाता होगा, या तो मैंगो खाता होगा या एप्पल खाता होगा, कोई ना कोई फ्रूट से खाता होगा। तो ये मेरा कहना क्या है, सही है। तो यहाँ पर कहना सही है तो किसका यूज करेंगे, implies का यूज करेंगे। छोटी छोटी पॉइंट है, क्या है ये, छोटी छोटी पॉइंट है। यदि आप इसको इजी वे में लीजिएगा तो बाद में जब हम टॉपिक्स में आपको बताएंगे ये सब थिंग्स का यूज करेंगे मैथमेटिकल टर्म्स का, ये छोटा छोटा टर्म्स है मैथमेटिकल, ये हर एक जगह मैथमेटिक्स जब ब्रॉडली वे में कोई भी टॉपिक्स को पढ़ेंगे तो वहाँ पे ये सारे चीज़ इसका क्या करेंगे, यूज करेंगे, इस्तेमाल करेंगे। तो इसलिए आप जैसे ही हम वीडियो अपने चैनल पे ambition academy twenty four into seven पे हम जैसे ही वीडियो को अपलोड करते हैं तो वैसे ही जल्दी आप क्या करिए, नोटिफिकेशन आप बेल आइकन घंटी को, अजय घंटा बोलिए इसको, घंटा को जो प्रेस कर दीजिएगा तो जैसे ही हम वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको क्या हो जाएगा, नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। उसको वैसे ही तुरंत क्या करिए, उसको देख लीजिए, क्योंकि अभी हम ज़्यादा देर का वीडियो अभी बनाते नहीं, मिनिमम से मिनिमम यानी थर्टी यानी थर्टी मिनट से कम ही का मेरा लेक्चर आता है डेली का। तो अभी आपको क्या करना है, थोड़ा थोड़ा करके करना है, तो बाद में क्या करिए, ज़्यादा भी करिएगा तो आपको समझ में आएगा। तो ये छोटी छोटी पॉइंट है, उसको क्या करना है, डेली <clears throat> करना है। अब ये से प्लान बना लेना है कि इतना घंटा हमको डेली पढ़ना है। अभी से आप कर लीजिएगा तो आगे चल के आप अभी चार घंटा यानी छः घंटा आप दिन में पढ़ रहे हैं तो आगे चल के आप दस घंटा भी पढ़ सकते हैं। पहले शुरुआत में क्या करता है, धीरे धीरे चलना पड़ता है, उसके बाद स्पीड पकड़ता है। तो हम भी स्पीड पकड़ लेंगे और आप भी पकड़ लीजिएगा। इसलिए जैसे भी वीडियो हम डालते हैं वैसे भी आप नोट्स बनाइए, उसको ये नहीं कि सर का बात हम सुन लिए और सर का लेक्चर हम देख लिए तो मेरा पढ़ाई हो गया। उस पढ़ाई का आजकल ज़माने में कोई वैल्यू नहीं है, इस पढ़ाई का कोई वैल्यू नहीं है। जब तक आप रूम पे स्टडी नहीं करिएगा, सेल्फ स्टडी नहीं करिएगा, तब तक नहीं होगा। हम कैसे बोलते हैं, कैसे समझाते हैं, उसको क्या करना है, माइंड को रिकॉल करना है, क्योंकि हम सोचे हैं ना जी, सोचे तो हम है तो मेरा होगा, आपका कब होगा? जब आप रूम पे जा करके सेल्फ स्टडी करिएगा, सोचिएगा कि कैसे सर कोई भी प्रॉब्लम को सोचते हैं, कैसे इसका रिजल्ट याद रखना चाहिए। देखिए कोई भी रिजल्ट है, हम, हमको ये पूरा रिजल्ट कैसे याद है, उसमें जब तक चालाकी नहीं अपनाइएगा तब तक आपको कुछ नहीं होगा। चालाकी अपनाना पड़ेगा। एक होता है हार्ड वर्क, एक होता है स्मार्ट वर्क। तो आजकल के ज़माने में ये स्टूडेंट हार्ड वर्क कर रहा है तो वो कोई भी कंपटीशन फेस नहीं कर सकता है। हार्ड वर्क का कोई वैल्यू नहीं है आजकल के ज़माने में, क्योंकि स्टूडेंट का पढ़ने की जनसंख्या क्या हो गया, ज़्यादा हो गया है। इसलिए आपको स्मार्ट वर्क, तो स्मार्ट वर्क किसको बोलते हैं? तो स्मार्ट वर्क बोलते हैं जिसमें आप चालाकी अपनाइए। जैसे कोई भी फार्मूला है, आप ट्रिगो का, ट्रिगोमेट्री का फार्मूला याद करते होंगे। जैसे देखिए साइन, अभी तो हम ट्रिगोमेट्री में बताए नहीं, तो जब बताएंगे तो आप वहां पर हमको बताएं, आपको हम बताएंगे। साइन ए प्लस बी बराबर होता है sine A into cos B और plus cos A into sine B. इसमें हम कैसे याद किए हैं देखिए, वैसे ही आपको भी करना है। साइन ए प्लस बी बराबर क्या होता है, sine A into cos B और plus cos A into sine B. देखिए कैसे हम याद किए हैं, आपको हम बता रहे हैं, वैसे ही आपको भी चालाकी अपनाना है। तो क्या करते हैं, sine A into cos B, okay, और उसके बाद क्या करते हैं, एंगल को इंटरचेंज कर देते हैं। एंगल को क्या करते हैं, इंटरचेंज। देखिए इंटर, इंटरचेंज हम किया कि नहीं, कॉस का एंगल बी है तो क्या करेंगे, साइन का एंगल बी कर देंगे। देखो है साइन का एंगल बी, साइन का एंगल ए है तो कॉस का एंगल क्या होगा, बी होगा। साइन का एंगल ए है, उल्टा हम लिख दिया क्या, नहीं, साइन का एंगल ए है तो कॉस का एंगल ए, आपस में इसको एंगल को इंटरचेंज करना है, ट्रिगोमेट्रिक फंक्शन को चेंज नहीं करना है, एंगल को इंटरचेंज करना है। तो साइन का एंगल ए है तो कॉस का एंगल ए हो जाएगा, और कॉस का एंगल बी है तो साइन का एंगल बी हो जाएगा। और क्या करेंगे, साइन कैसे लिखेंगे, तो यहां पर जो साइन होगा वही साइन यहां पर देंगे। तो चलाकी देखे याद करने का, ये नहीं कि बचपन के तरह हमको कोई टीचर हमको बताया कि बाबू अ ऐसे लिखा जाता है, क ऐसे लिखा जाता है, जोड़ ऐसे लिखा जाता है, तो उस समय में बचपन में क्या करता है, रट लेता है, उसका कोई कंसेप्ट नहीं लेता है बच्चे लोग। तो अब आप सीनियर हो गए हैं तो वहां पर क्या करना पड़ेगा, चालाकी अपनाना पड़ेगा कि कैसे याद रखे। जैसे एक ही साइन ए प्लस बी का, तो साइन ए माइनस बी का भी रिजल्ट याद करेंगे? नहीं याद करना है। क्या करेंगे? उसी टाइप से करना है। जो कंसेप्ट यहाँ पर अप्लाई किया है वही कंसेप्ट वहां भी अप्लाई करेंगे, तो आपको दोनों फार्मूला का याद नहीं करना पड़ेगा। उसमें डिफरेंस को क्या करना है? याद रखना है। क्या करना है? डिफरेंस को क्या करना है? याद करना है। तो इसलिए आपको स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा, तब आप कोई भी कंपटीशन को फेस कर पाइएगा, क्योंकि पढ़ने वाला बहुत जनसंख्या ज़्यादा हो गया है। तो तब जब तक आप चालाकी नहीं अपनाइएगा तब तक कोई कंपटीशन फेस नहीं कर पाइएगा। चालाकी अपनाइएगा तब ना बहुत, क्योंकि थोड़ा सिलेबस नहीं है आईएससी में। यदि आप एट से लेकर के और आईएससी तक, एट से लेकर के और आईएससी तक आप सिंसियर हो जाते हैं, सिंसियर हो जाते हैं, तो वही चीज़ आपको बार बार कोई भी, कितना स्टूडेंट क्या करता है, टेंथ तक आप हिंद यानी टेंथ के बिलो, बिलो मैट्रिक में यानी भूगोल होता है, नागरिक होता है, इतिहास होता है, इकोनॉमिक्स होता है, ये जो होता है उसको क्या करता है, निगलेक्ट करता था, वो नहीं पढ़ता है। उसके बाद आईएससी के बाद क्या होता है, जनरल में घुस जाता है। अब वही चीज़ जनरल में पढ़ना पड़ता है। फिजिक्स भी आप आईएससी में जो पढ़े हैं, नाइन्थ में पढ़े हैं, टेंथ में पढ़े हैं, बायोलॉजी पढ़े हैं, वो सारा चीज़ आपको जनरल में वही पढ़ना पड़ेगा। यदि आप स्टार्टिंग से बिलो मैट्रिक, बिलो मैट्रिक हम बोलते हैं टेंथ से नीचे वाले को बिलो मैट्रिक बोलते हैं, तो आप स्टार्टिंग से एटे क्लास ये सब सारे चीज़ को आप कर लीजिएगा, तो आगे जब आप जनरल में या कोई भी बीपीएससी का तैयारी करिएगा कि सीजीएल का तैयारी करिएगा, जो भी चीज़ का आप तैयारी करिएगा, तो वो सारे चीज़ आपको क्या हो जाएगा, कम समय में आप रिजल्ट दे दीजिएगा। कम समय में यदि ये सारे चीज़ को आप कवर करते जाते हैं, एट क्लास से लेकर के आईएससी तक में आप सिंसियर होते हैं, तो दुनिया का ऐसा कोई भी चीज़ नहीं है कि आपसे नहीं हो पाएगा। यदि जिस दिन वो चीज़ आप कर लीजिएगा तो आप हंड्रेड परसेंट के साथ हम कहते हैं कि आप यदि क्वालिफाई नहीं कर पाइएगा तो हम पढ़ाना छोड़ देंगे ambition academy में। ओके, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। तो क्या बता रहे थे आपको, राम ईट्स एप्पल, राम आम खा रहा है, तो राम ईट्स फ्रूट्स, तो राम कोई ना कोई फ्रूट्स खाता होगा। फिर नेक्स्ट एग्जांपल है Ram eats apple, Ram eats apple, Ram eats fruits, Ram fruits खा रहा है, तो ऐसा नहीं है कि राम एप्पल ही खाता होगा, मैंगो भी खाता होगा। तो वहां पर क्या करेंगे, not implies का यूज करेंगे। So that Ram eats apple, Ram eat fruits, यानी दोनों साइड से हम नहीं कह सकते हैं, तो दोनों साइड से हम नहीं कह सकते हैं, तो वहां पर किसका यूज करेंगे, not implies both way का यूज करेंगे। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं।
मोटिवेशन आपको हम बहुत क-, बता दिए हैं, मोटिवेशनल स्पीच वो आपको फॉलो करना है। Meaning of tends to, meaning of tends to, ये तीर का मीनिंग क्या होता है? जब हम लोग अलेवेंथ का टॉपिक है लिमिट, वहां पर इसका यूज करेंगे। यदि इसको यहां पर आप समझ जाते हैं तो वहां पर आपको बहुत मजा होगा, लगेगा आपको पढ़ने में। तो कोई भी चीज आपको मजा कब लगेगा? जब इंटरेस्ट लीजिएगा। कोई भी दुनिया जैसे आप आज ए मूवी आप देखते रहते हैं तो मूवी कैसे, कहाँ पर कैसा डायलॉग था, कहाँ पर क्या किया, कौन हीरो, वो सारा चीज़ आपको हीरोइन क्या किया है, चुम्मा कहाँ पे लिया, किस कहाँ पे किया, वो सारा चीज़ आपको कैसे याद रहता है। उसी टाइप से आपको वो चीज़ का जो भी चीज़ आप काम लिए हैं, पढ़ने का आप काम लिए हैं, तो जब तक आप वो चीज़ आप शुरुआते से अच्छे नहीं करिएगा तो लास्ट में भी आपका क्या होगा, अच्छा नहीं हो पाएगा। इसलिए शुरुआते से ही आप अच्छा करिए। जैसे हम मैंने कोई भी पिक्चर बनाया, एंड में क्या हो गया, गड़बड़ी हो गया, तो पिक्चर क्या हो जाएगा, फ्लॉप हो जाएगा। जैसे कोई भी फुटबॉल खेलते हैं, फुटबॉल खेले, अच्छे खेले और लास्ट में गोल ही नहीं कर पाए तो क्या होता है, फ्लॉप हो जाता है। तो इसलिए स्टार्टिंग से आप अच्छे करिए तो लास्ट भी आपका क्या होगा, अच्छा होगा। तो इसको हम अलेवेंथ में लिमिट में पढ़ेंगे। इसका symbol ये क्या बोलते हैं इसको, tends to, क्या बोलते हैं, tends to. X tends to A का मीनिंग क्या होता है बाबू? X is a number, X क्या है, एक नंबर है, नंबर को रिप्रेजेंट करता है, which is very very close to A. X क्या है, एक नंबर है जो किसके नजदीक है, ए के नजदीक है। क्या है, ए के नजदीक है। इसी को दूसरे लैंग्वेज में क्या बोल सकते हैं, that is. Lecture number 1 में बताए हैं कि that is का प्रयोग कहाँ करते हैं। एक ही थिंग्स को हम दो तरीका, तीन तरीका, चार तरीका से जानते हैं, वहां पर हम that is का यूज करके और उसको हम डिफिनेशन यानी डेरिवेशन करेंगे। X is lie in neighbourhood of A. Neighbourhood का मतलब क्या होता है, नजदीक में, उसके नजदीक, एक नजदीक। X tends to A from right, क्या बोलते हैं, X tends to A from right. यहाँ पर मैथमेटिकली हम, अ, लैंग्वेज में लिटरेचर में लिख दिए हैं, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं X tends to A plus, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं X tends to A plus zero, यानी इसमें क्या ए से जस्ट बड़ा, ए से जस्ट बड़ा। दो मैथ, दो लैंग्वेज में इसको, दो मैथमेटिकल टर्म में हम इसको लिख सकते हैं, x tends to A plus या x tends to A plus zero. Means क्या होता है, इसका मीनिंग क्या होता है, x is a number, x क्या है, एक नंबर है, which is just greater than A, A से क्या है, जस्ट बड़ा है। चलिए उसी को दूसरे लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, देखो बाबू, जब ये दैट इज का यूज करेंगे तो समझ जाना है कि इसको दूसरे लैंग्वेज में भी बोल सकते हैं। X is approaching to A, X क्या है, ए के अप्रोच में है, यानी उसके नजदीक में है, फ्रॉम राइट, फ्रॉम राइट। इसी को हम बता दिए हैं। ये लाइन ऐसे है, ये इन्फिनिटिव यहाँ होगा, नहीं तो हम यहाँ पर लिख देते हैं तब तो समझ में आएगा। इधर होगा माइनस इन्फिनिटिव, एरो का मतलब क्या, इसका अंत नहीं है, वो जाते रहेगा। यहाँ पर ए है और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए प्लस होगा, होगा कि नहीं बाबू, ए प्लस, ए प्लस यानी एक्स क्या है, ए से जस्ट बड़ा है, क्या जस्ट बड़ा है। X tends to A plus, इसी को हम लिख दिए हैं, इज रीड एज, क्या पढ़ते हैं, x tends to A from right, x A के राइट साइड में अप्रोच कर रहा है। चलिए आगे हम लोग चलते हैं, आगे क्या है, आगे है कि x tends to A minus, x tends to A minus, या इसी को आप दूसरे लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं mathematically, x tends to A minus zero, यानी x क्या चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है, ए से जस्ट, यानी लेस देन फ्रॉम लेफ्ट। लिखे हुए है सारा चीज, जो भी चीज हम बोलते हैं वहां पे लिख देते हैं कि कभी भी जीवन में बुढ़ापे में भी बिना ये नोट्स को पढ़िएगा तो आपको समझ में आएगा। जो भी बात हम बोलते हैं वो सारा चीज़ आपको स्लाइड में क्या करते हैं, लिख देते हैं। कभी भी आप पढ़िएगा तो आपको समझ में हंड्रेड परसेंट आएगा। X tends to A minus, x tends to A minus zero means x is a number, x क्या है, एक नंबर है, which is just less than a, ए का क्या है, जस्ट छोटा है। That is x approaching to, approaching A from left से। यहां पर देखो कैसे अप्रोच कर रहा है, ए माइनस, ए के लेफ्ट साइड से अप्रोच कर रहा है, उसको छू रहा है, तो उसको क्या बोलेंगे, x tends to A minus is read as x tends to A from left, यानी x किससे अप्रोच कर रहा है, लेफ्ट साइड से क्या कर रहा है, उसको छू रहा है, अप्रोच कर रहा है, उसके नजदीक जा रहा है। ओके, तो वहां पे इसको बोलेंगे x tends to A from left. यदि ए प्लस रहता तो x tends to from right. A plus क्या होगा, ए से बड़ा होगा, ए माइनस क्या होगा, ए से छोटा होगा।
ए प्लस, ए प्लस क्या होगा, ए प्लस ए से बड़ा होगा, ए प्लस ए से बड़ा होगा और ए माइनस ए से क्या होगा, छोटा होगा। वो तो जानते होंगे कि प्लस बड़ा होता है, माइनस क्या होता है, छोटा होता है। आगे इसको एग्जांपल से क्लियर कर समझते हैं। Tends to x tends to three, x tends to three का मीनिंग क्या होता है? ये नहीं कि x बराबर हम थ्री जानेंगे, x बराबर थ्री नहीं होता है। X tends to, x tends to three का मतलब ये नहीं, क्या नहीं, x not equal to three, इसका मतलब ये हुआ। ओके, x tends to three का मतलब क्या हुआ, x बराबर थ्री नहीं, या तो x थ्री से बड़ा होगा या x थ्री से छोटा होगा। X is just greater than और स्मॉलर देन थ्री। X क्या चीज, x tends to three क्या चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है कि x क्या है, थ्री से या तो बड़ा होगा या क्या होगा, छोटा होगा, बराबर कभी नहीं होगा। ये चीज को मैथमेटिकली ये क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। वो सारे चीज हम लिमिट में पढ़ेंगे, इसलिए आपको हंड्रेड परसेंट समझना है अभी कि वहां पर जाकर के हीरो हम बनेंगे। अभी हम हीरो बना दिए तो वहां पर कहने हीरो नहीं बने, क्योंकि हम पढ़ाते हैं जीरो लेवल से, तो आपको तो हीरो तय है, बनना ही है। अभी आप मजा लीजिएगा तो इन पोजीशन पे आपको बहुत मजा आएगा। कभी आपको हमेशा मन करेगा कि मैथे पढ़े, हमेशा मन करेगा कि मैथे पढ़े B.P.Yadav Sir से, क्योंकि B.P.Yadav Sir जीरो से पढ़ाते, बताते हैं और हीरो बनाते हैं। ये नहीं कि बीपी यादव अच्छे से बता रहे हैं, हमको समझ में आ रहे हैं तो हमेशा मैथे पढ़ेंगे तो अच्छा रिजल्ट दिखेगा नहीं। अच्छा रिजल्ट देखने के लिए फिजिक्स भी अच्छा होना चाहिए, केमिस्ट्री भी होना चाहिए, और क्या ऑप्शनल पेपर जो भी होगा इंग्लिश और हिंदी उसको भी अच्छा करना है। तो हर एक टॉपिक पे, हर एक चैप्टर पे क्या करना है, इक्वली समय देना है। एक प्लान तैयार करना है कि दो घंटा क्या करना है, फिजिक्स पढ़ना है, दो घंटा केमिस्ट्री और दो घंटा मैथ, एक घंटा इंग्लिश, एक घंटा हिंदी। कितना टीचर लोग बताते हैं, बोलते रहते हैं कि क्या कि इंग्लिश बाद में पढ़ लेना एक महीना, इंग्लिश बाद में एक महीना पढ़ लेना, तो इससे थोड़ी होगा। ऐसा रहता तो सब टॉपिक तो एक ही महीना पढ़ लीजिए, हो जाएगा, काम बन जाएगा। दो साल का सिलेबस का हुआ, अलेवंथ को अलग कर दिया है, ट्वेल्थ को अलग क्यों, क्यों कर दिया है, सारा एक ही दिन हो जाएगा, एक ही महीना में हो जाएगा, तो दो साल का सिलेबस क्यों बनाया, बुड़बक थोड़ी था। तो इसलिए टीचर के बात पे नहीं करना है। जब आप छोड़ दीजिएगा और एंड में करिएगा तो आपको बोझ लगने लगेगा, आपको माइंड काम नहीं करने लगेगा। तो शुरुआती से क्या करना है, सारे चीज़ को अलेवंथ में इंग्लिश पढ़ेंगे, अलेवंथ पोर्शन का अलेवंथ में पकड़ेंगे, तो धीरे धीरे आप जो करिएगा तो आपको एंड पोजीशन पर आपको बहुत ईजी नहीं लगेगा और माइंड आपको कूल रहेगा कि कुछ नहीं है, हम तो सारा चीज़ पढ़े हैं। इसलिए आपको शुरुआती से अच्छे करना है कि लास्ट में कोई भी प्रकार की दिक्कत। कितना स्टूडेंट क्या करता है, लास्ट अलेवंथ को तो छोड़िए देता है कि अलेवंथ का नंबर थोड़ी जुड़ता है ट्वेल्थ में, ट्वेल्थ में पढ़ लेंगे एक साल, और जब तक अलेवंथ आपको समझ में नहीं आएगा तब तक ट्वेल्थ समझ में आएगा।
हाँ, क्योंकि हम यदि हम जोड़ सीख लिए डायरेक्ट जाएंगे भाग सीखने के लिए तो वहाँ पर किसका यूज होता है, गुना का भी यूज होता है, घटाव का भी यूज होता है, तो हम भाग सीख पाएंगे नहीं। पढ़ाई एक कंटिन्यूस पढ़ो, आपको हम डेली कुछ न कुछ मोटिवेट करते रहते हैं, तो वो सब चीज़ बातों को आप ध्यान ख्याल रखते हुए, ख्याल रखना है आपको वो सब चीज़ को, तब ये आप आगे में जा करके आप सक्सेस होइएगा। आप लोगों के लिए सारा चीज़ हम बताते हैं। चलिए हम अपना टॉपिक पाते हैं। X tends to three plus, x tends to three plus का मतलब क्या होता है, x is just greater than three. X tends to three plus का मतलब हुआ, उसी को आप दूसरे लैंग्वेज में लिख सकते हैं x tends to three plus zero, क्योंकि आगे हम बताए हुए हैं कि x tends to three plus को हम लिख सकते हैं x tends to three plus zero. क्या चीज को रिप्रेजेंट करता है, x is just greater than three, three से क्या है, जस्ट बड़ा है। देखिए यहाँ पे क्या है, थ्री है, और थ्री से बड़ा जस्ट, तो यही होगा थ्री प्लस। आया समझ में कि नहीं आया? नीचे हम सारा चीज बताए हुए हैं आपको, पहले हम बता देते हैं, सारा चीज लिखा हुआ है। एक्स थ्री प्लस का मतलब ये नहीं कि एक्स बराबर three point zero one, x बराबर ये नहीं हुआ, एक्स बराबर ये नहीं हुआ कि थ्री पॉइंट जीरो वन, नहीं, जस्ट बड़ा होता है। क्या होता है, जस्ट का मतलब क्या, three point zero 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 one. इसका मीनिंग ये हुआ कि एक्स क्या है, जस्ट बड़ा है। <clears throat> क्या है, जस्ट, जितना उसके दूर जाएंगे उतना क्या होगा, पॉइंट उसके नजदीक आएगा जीरो। इसलिए <clears throat> ये क्या हुआ, ये नहीं हुआ कि x x equal to three plus का मतलब ये नहीं कि एक्स बराबर थ्री पॉइंट जीरो वन नहीं, तो यहाँ पर क्या करेंगे, not implies, क्या not implies, यानी ऐसा हम नहीं कह सकते हैं। X tends to three minus का मतलब क्या हुआ, एक्स क्या है, जस्ट क्या है, छोटा है, यानी less than three, x is just less than three लिखा हुआ है। एक्स बराबर थ्री माइनस का मतलब ये नहीं कि एक्स बराबर टू पॉइंट नाइन नाइन, क्या होगा, ये लिखना क्या है, गलत, क्या हो जाएगा two point zero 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 nine, ऐसे लिखेंगे। यानी जस्ट क्या होता है, छोटा, यहां पर हम लिख दिए हैं, यानी ये थ्री प्लस किससे अप्रोच करेगा, राइट से अप्रोच करेगा थ्री प्लस, और थ्री माइनस का मतलब क्या है, लेफ्ट से क्या करेगा, थ्री को अप्रोच करेगा, नजदीक जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, ये आपको समझ में आ गया होगा। तो मेरा लेक्चर आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो आप यदि आप चैनल पर नए होंगे तो आप उस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दीजिएगा, और ताकि जैसे कोई भी वीडियो अपलोड करो तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिले। और वैसे ही क्या करना है, आप लोगों को वीडियो को देखना है, नोट्स बनाना है, उसको अच्छे वे में क्या करना है, पढ़ना है।
और आपके लिए हम बहुत ऐप्स लाने जा रहे हैं आप लोगों के लिए, बहुत फ़ायदेमंद होगा। यदि आपके पास पैसा नहीं है, गार्जियन आर्थिक स्थिति से में है, यानी पैसा उतना नहीं हो पा रहा है गार्जियन के पास कि आपको कोई अच्छे शहर में, टाउन में जा कर के आपको दिल्ली, बम्बई, कलकत्ता, कोटा कहीं भी पढ़ने के लिए दे, तो आप जाने का ज़रूरत नहीं है। हम ऐप्स लाने जा रहे हैं और ऐप्स वह आपको लाइव क्लास लेंगे। घर पे भी बैठे आप एक मोबाइल ले लीजिएगा छः हज़ार सात हज़ार में, और घर बैठे ही आपको क्या करना है, स्टडी भी कर सकते हैं यदि पैसा नहीं है तो। हम कुछ ही दिनों में इसी वीक में क्या करेंगे, ऐप्स लाएंगे और जैसे ही मेरा ऐप्स आएंगे तो हम सारे फैकल्टी और सारे आपको अच्छे फैकल्टी मिलेंगे, कोई भी बुरे फैकल्टी नहीं मिलेंगे। उस पर हम लोग क्या करेंगे, लाइव क्लास आप लोगों के लिए लेंगे। वैसे ही जैसे ही लाइव हम क्लास लेंगे, स्टार्टिंग करेंगे, वैसे ही आप लोगों को लाइव आ जाना है। कैसे आपको उसको डाउनलोड करना है, कैसे क्या करना है, कितना प्राइस रहेगा, वो सारे चीज़ का एक हम वीडियो बना करके आपको हम सारा डिटेल में आपको जानकारी दे देंगे। जैसे ही मेरा ऐप्स आएंगे वैसे ही हम आपको बता देंगे। और आज के लिए इतना ही, ओके बाय।